पब्लिक टीवी आपकी आवाद पास-पास के छेत्रों में एक पोधा अविश्य लगाएं जिससे बायू प्रदूशन को कम किया जा सके इस दोरान पौरूश जैन, आयूश जैन, मन्नु चौधरी, शेरिस, इसमाईल, अन्मोल, गोयल, अविनाश, राजकुमार, साथ ही कॉलिश का समस्ष्टा मौजूद र मजा तरह चौराइं हूाल, और ये बहुती अच्छा कॉंसेप्ट, जैसर आफ भी देख सकते हैं , जैसे कि हम प्लास्टिक आइस किया था जैसे कि plastic mean cost huge important इंव Alrighty in one Still Nu後 अगर paar किपने अपने खर टो हम सकर रेंगे तो अऊंने का हम एक तरिके से प्लास्टिक हम एक तरिक सरय करें वह इंवर्मिंट को भी कप हाम करेंगा Music सेव कर सकते हम उसकी वाजा से सर देखिए मुझा लगता है कि इन्वोर्मेंट को सेव करने के लिए कोई भी चीज हम करते हैं उसमें चोटे-चोटे एफ़र्स लगते हैं तब ही वह चीज एक तरीके से बड़े होके बिल्डप हो पाती है तो जैसे चोटे-फ़र्स लगाएंगे तो सर ओविस सी बात है हम हम बहुत हेल्प होगी इन्वोर्मेंट को सेव करने में और कॉलिज का हम सभी का सभी के बहुत एफ़र्स लगे हैं तो अच्छा ही है प्रियावरन सरक्षन के बारे में समझा है और प्लांटीशन करकर ये समझाने की कुशिश किये कि ट्रीज और पेड हमारे समाज के का अध्यक्ष है हमारे law college के साथ ही साथ मैं अविनाश राजकुमार जी का भी धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने बच्चों को मोटिवीट किया और इस तरीके का कारे करने के लिए प्रिरित किया इसमें हमारे first year second year third year के सभी विध्यारतियों ने मिलकर अपने घर मे जो खराब बोटल्स होती है उन बोटल्स में plantation करकर college के प्रांगन में लगाने का प्रियास किया है जो कि बड़ा सुन्दा दिख रहा है अच्छा लग रहा है और एक तरीके से ये message दिया है बाकि सारे students को कि किस तरीके से plants को plants के थुरू हम आगे किस तरीके से हम plants के कर सकते हैं और ये किसलिए महत्पूर्न है साथी साथ बच्चों ने अपने जो जूनियर से उनके बीच में ये संदेश भी दिया कि पेड़ लगाना बहुत अतियावशक है और ये आगे आने वाले टाइम पे लगाता लगा रहने अच्छी है क्योंकि जिस तरीके से concrete का ज नारे जो प्लास्टिक के आइटम जलाए जा रहे हैं जिससे कि हमारे प्रयावरन को बड़ा ही नुकसान हो रहा है और बहुत सारे दिक्कते आ रही हैं हमारे आसपास की जो population रह रही हैं जिनको अस्तमा और allergy की problem हैं आखों में जलन की problem हैं उसको भी इनोंने बड़े अच् का काम कर रहे हैं उन लोगों को समझाए चोटी सी चीज के लिए या एक तामबे के तार के लिए एक चांदी के तार के लिए आप इतना प्लास्टिक जला रहे हैं जो कि प्रयावरन को बड़ा ही नुकसान दे है हमारे लिए तो ये भी एक message हमने समाज को देने की कोशिश क देखे डेफिनेटली ये एक मैसेज दिया गया है और ये जो प्लांटीशन हमने हमारे जो ब्रिज है दो बिल्डिंग्स को जो जोड रहा है उस बिल्डिंग में दिया है तो लगबख सभी बच्चे वहां पर आते हैं जाते हैं और करीब धाई जार बच्चे मेरे कॉलेज मे पढ़ रहे हैं जो उनको ये सारा चीज दिखेगी और डेफिनेटली एक लाउ कॉलेज का बड़ा ही सराहनी अप्रियास है उन सभी छात्रों को मत धन्यवाद देना जाओंगा और शुक्ता